Hello guys, welcome back to the channel. My name is Kuljot Singh and I'm working as an international business consultant with Nationwide Visas. जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात करी थी Federal Skilled Worker Program के प्रोसेस और टाइमलाइन के बारे में, और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इस पूरे प्रोसेस के कॉस्ट के बारे में। और अगर अभी तक आपने वो लास्ट वीडियो को नहीं देखा है तो स्क्रीन पे दिए हुए लिंक पे जरूर चेक करें और उस वीडियो को पूरी तरह से देखें। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कॉस्ट के बारे में, अगर आप सिंगल हैं, आपकी शादी नहीं हुई, तो इस प्रोसेस में जो आपकी कॉस्ट है, अगर हम बात करते हैं गवर्नमेंट फीस, अप्रॉक्सीमेटली एक से सवा लाख रुपए के आसपास खर्चा है। ये खर्चा आता है सबसे पहले आपकी ईसीए का। ईसीए में जो एप्लीकेशन की फीस होती है वो अप्रॉक्सीमेटली 227 से लेकर 300 कैनेडियन डॉलर के आसपास है। इसके अलावा आपने IELTS एग्जामिनेशन बुक करने हैं तो उसकी कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास है। इसके अलावा जो कॉस्ट आती है वो आती है अगर आपको कोई स्टेट नॉमिनेशन दे रहा है तो उस पर्टिकुलर स्टेट की कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली 200 से 1500 कैनेडियन डॉलर्स के आसपास वेरी करती है। लेकिन हम बात कर रहे हैं Federal Skilled Worker Program के बारे में, जिसमें आपको फेडरल गवर्नमेंट इनवाइट करती है, तो इसमें आपके सीधे वीज़ा फीस और आरपीआरएफ फीस आती है। वीज़ा फीस की अगर हम बात करें 850 कैनेडियन डॉलर्स है जो कि पर एडल्ट चार्ज की जाती है। सेम आरपीआरएफ फीस भी पर एडल्ट चार्ज की जाती है जो कि 515 कैनेडियन डॉलर्स है। इसके बाद बायोमेट्रिक्स की फीस अप्रॉक्सीमेटली 85 डॉलर्स होती है। अगर आप फैमिली में हस्बैंड वाइफ या दो बच्चे या एक बच्चा है तो पूरी फैमिली की 170 कैनेडियन डॉलर्स चार्ज होती है। अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करते हैं मेडिकल की तो पाँच हज़ार रुपये से सात हज़ार रुपये तक के मेडिकल की कॉस्ट आती है पर एडल्ट। इनके अलावा पीसीसी की नॉर्मली पाँच सौ हज़ार रुपये के आसपास खर्चा आता है। तो ये थी पूरे प्रोसेस के कॉस्ट के बारे में। अब हम बात कर रहे थे अगर कोई सिंगल एप्लीकेंट है तो उनका खर्चा गवर्नमेंट का अप्रॉक्सीमेटली एक से सवा लाख रुपए के आसपास बनता है। इसके अलावा अगर आप मैरिड हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, तो ये खर्चा अप्रॉक्सीमेटली डबल हो जाता है। सेम अगर आपके पास डिपेंडेंट बच्चे हैं, एक बच्चा है या दो बच्चे हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली पचास हज़ार से साठ हज़ार तक खर्चा बढ़ जाता है। तो इसके अलावा जो फीस आती है वो किसी कंसल्टेंट की फीस होती है, जो कि मार्केट में अलग-अलग कंसल्टेंट हैं तो उनके अलग-अलग सर्विसेज के अकॉर्डिंगली अलग-अलग फीस होती है। तो जैसा कि हम बात कर रहे हैं कंसल्टेंट की फ़ीस के बारे में, तो कंसल्टेंट की फ़ीस वेरी करती है कि वो क्या-क्या सर्विसेज दे रहे हैं। जो भी मार्केट में कंसल्टेंट है वो अप्रोक्सीमेटली पचास हज़ार से लेकर डेढ़ लाख रुपए चार्ज करता है। जैसा कि हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं कॉस्ट के बारे में कि इस पूरे प्रोसेस में अप्रोक्सीमेटली कितना खर्चा आएगा, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है फंड्स की रिक्वायरमेंट। इसका मतलब है जैसे ही आपको कनाडा की गवर्नमेंट इनवाइट देती है, आपको कुछ फंड शो करना है। ये फंड सिर्फ शो करना है, कनाडा गवर्नमेंट को सबमिट नहीं करना। तो ये फंड डिपेंड करता है कि आप कितने मेंबर्स हैं। अगर आप सिंगल एप्लीकेंट हैं तो अप्रॉक्सीमेटली सात आठ लाख रुपए के आसपास फंड शो करना है। अगर आप मैरिड हैं तो अप्रॉक्सीमेटली दस से ग्यारह लाख रुपए शो करना है। अगर आपके पास एक बच्चा है या दो बच्चे हैं तो हर बच्चे के हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ लाख रुपए बढ़ता जाएगा। तो इस वीडियो में हमने बात करी थी Federal Skilled Worker Program के कॉस्ट के बारे में, जो कि आपके इस प्रोसेस को इनिशिएट करने से लेकर कनाडा लैंड करने तक की है। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ख़ास तौर पे उन लोगों को शेयर ज़रूर करें जिन लोगों को Federal Skilled Worker Program के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि कोई नोटिफिकेशन आपसे छूटे नहीं। Thank you.